अगर हमें हमारी बहू बेटियों का संरक्षण करना है तो, क्योंकि आतताइयों को ये सिखाया जाता जाता है, जिहादियों को ये सिखाया जाता है कि अगर वो काफिर की लड़की से सेक्स करते हैं तो जन्नत नसीब होगी उसको। तो इस प्रकार की मानसिक स्थिति बनाते हुए उन लड़कों को तैयार किया जाता है। इसलिए हिंदुओं ने सावधान रहना चाहिए। और जो भी लव जिहाद के कार्य कर रहे हैं, लव जिहाद के विरोध का या लव जिहाद में फंसी हुई लड़कियों को वापस लाने का काम कर रहे हैं, उनको मैं एक सलाह देना चाहता हूँ कि इन लड़कियों पर वशीकरण का प्रयोग किया जाता है तो उनको सुअर का दांत पानी में भिगो के पिला देवे अगर वो पानी, तो सभी प्रकार के इस्लामिक प्रयोग खत्म हो जाते हैं। इसलिए सुअर का दांत पास में ज़रूर रखें लव जिहाद की केस हैंडल करने वाले लोग, जिससे इस्लामिक तांत्रिक प्रयोगों को ख़त्म किया जा सके उन लड़कियों पर से। पहले लेडी कांस्टेबल को बोल के उस लड़की के शरीर पर के जितने भी गंडे, ताबीज़, धागे बंधे हुए हैं वो सारे के सारे निकलवा देवे और फिर ये घसा हुआ सुअर का दांत पिला देवे, तो उसके कारण वो पानी पीते बराबर वो लड़की पर का इस्लामिक टोने टोटके का प्रयोग दूर हो, हो जाएगा और उसको घर वापसी घर वापस लाने में बहुत बहुत सहायता मिलेगी। ऐसे हमारे तरफ के लव जिहाद पर काम करने वाले कार्यकर्ताओं के अनुभव हैं, इसलिए ये ये आप नुस्खा याद रखें।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।